वेलकम तू माय यूट्यूब चैनल माइनिंग माफिया इस वीडियो में नए गास टेस्टिंग एजामिनेशन फॉर्म कैसे अप्लाय करें इसमें लगने वाले जरुरी डॉक्यमेंट्स पेमेंट एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में बात करने वाले हैं सो लेट्स बिगेन सबसे पहले एलिजबिलिटी देखते हैं इसमें हमें फ्लेम सेफ्टी लैंप हैंडलिंग सर्टिफिकेट चाहिए होगी और एज कम से कम 20 यर होनी चाहिए एसेंसर्स डॉक्यमेंट्स क्या-क्या रिक्वाइड हैं इसके लिए सबसे पहले फ्लेम सेफ्टी लैंप हैंडलिंग सर्टिफिकेट गैस टेस्टिंग अप्लिकेशन फॉर्म क्याक्टर सर्टिफिकेट जो आप कॉलेज से या कोई भी ऑफिसर से आप बनवा सकते हैं कही इसे भी मेडिकल सर्टिफिकेट जो एक मेडिकल प्राक्टिशनर के तुरू बनेंगी जिनके पास Mbbs डिग्री होगी तेंथ पासिंग सर्टिफिकेट भरत कोस्पेमेंट रिसिप्ट जो ऑल्लाइन पेमेंट अभी नहीं आई है इस बार फ्रीजेंट फोटोग्राफ पास्पोर्ट साइज में जिसमें तीन फोटोग्राफ एक प्लेइन पेपर में अट्रेस्टेड होके एड़ होके जाएगी और एक फोटोग्राफ गैश्टिशिंग अप्लिकेशन फॉर्म में एक एफिडेविट जिसमें लिखा हो कि आप ने सही document दिया है और दो envelop जिसमें एक A4 size paper जिसमें सारे आपके document जाएंगे और एक small size envelop जिसमें आपकी admit card आएंगे gas testing के application form देखते हैं यहां left तरफ office use के लिए है इसलिए इसमें कुछ हमें कुछ काम ने करना है और right तरफ आपको यहां पर photo paste करना है form भरने के बाद जो एट्रेस्टेड होगी यहां पर आपकी name English में, Hindi में अधार number and father's name in English, father's name हिंदी अगर आपको एक category से ब्लांग करते हैं तो यहां पर टिक मारनी हैं फिर आपकी school living कहां से है वो certificate number रहेगी date रहेगी आपकी स्पोर्ट से की है state board का नाम या CBAC आपकी date of birth यहां पर आप लिखेंगे flame safety lamp handling issuing date और कहां से आप issue ही है VTC या कोई mine से और उस पर signature की है mine manager की या training officer के टिक मारनी है आपको भारत कोश payment के थुरू आपको reference number मिलेगी जो यहां पर आपको लिखनी है date के साथ जिसकी amount 300 होगी आपको online payment करनी होगी वो online payment करने के बाद ही आप यहां पर करेंगे medical certificate date character certificate date statutory certificate अगर आपके पास कोई है तो आप यहां पर लिख सकते हैं examination center अगर आप जहां एक्जाम देना चाहते हैं आप इंप्लॉइड है या नहीं या आप कितने बार पहले अटेंप्ट कर चुके हैं gas station examination उसके डीटेल आपको यहां पर देना है तो आपका यहां पर yes or no फिल होगा यहां पर आपका self address envelope जिसकी मैंने बात की थी छोटे size वाली वो यहां पर mention की हुई है 23 number में passport size photograph additional तीन copy जो मैंने पताई थी paste होके address it होके आपको post करनी है साथ में ही और एक affidavit जिसकी photo मैंने दिखाए थी आपको अगर वो आपकी सही नहीं हुई तो आपकी form reject हो सकती है जासा यहां पर लिखा हुआ है और आपको यहां पर details of inclusive में सारे documents लिखने हैं जो जो आपने attach की है तो सबसे पहले हमारे description चेक आउट कीजे क्योंकि उसमें आपको यह सारे documents के link आपको मिल जाएंगे Google Drive के and mailing address आप regional wise mailing address उसमें दे हुए हैं आप अराम से टिक सकते हमारे description में सारे link आपको मिल जाएंगे final process क्या करना है आपको form भर लेने के बाद small envelope में आपको पचीस रुपए या उससे ज्यादा की एक टिकेट लगानी है और small envelope में ही आपकी gas testing की admit card आएगी उसमें आपकी self address लगी रहेगी और यह सारे documents को मिला कि आपको A4 side envelope में paste करके जिसमें आपका centers address और receivers address रहेगा आपको post कर देनी है receivers address जहां पे आप अपना center चाहते हैं वहां पे आप mail कर देंगे उसको centers address में आपका address रहेगा क्योंकि आने वाले वीजियो में हम लोग भारत को स्पेमेंट पे वीडियो पनाने वाले हैं और subscribe जरूर किजे क्योंकि मायनी का टेंपो आई है